नमस्कार दोस्तों, शान KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ करेला की टेस्टी भुजिया। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। करेला का भुजिया तो सभी चीज़ों के साथ ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। करेला का भुजिया बनाने के लिए मैं सबसे पहले करेला को ले ली हूँ। ये ताज़े ताज़े करेला है और मैं 500 ग्राम करेला को ली हूँ। दो बड़ा प्याज है, पाँच छः मिर्च को मैं ले ली हूँ। करेला के किनारे को काट लेती हूँ और करेला अच्छे से मैं इसे काट लेती हूँ। सारे करेला के भुजिया को मैं काट लेती हूँ। आप कोई शेप में करेला का भुजिया काट सकते हैं। मैं सारे चीज़ों को काट के इसे अच्छे तरह से साफ़ कर ली हूँ। अब मैं चलती हूँ गैस जलाने। कढ़ाई हमारा गर्म है। अब मैं इसमें तेल डाल देती हूँ। तेल को थोड़ी देर गर्म होने देती हूँ। अब मैं इसमें मिर्च को डाल देती हूँ। मिर्च हमारा अपना मैं गमला में लगाई हुई थी, वही मिर्च फला है तो इसमें मैं डाल दी हूँ। जीरा डाली हूँ और प्याज डाल देती हूँ। इसे मैं थोड़ी देर एकदम भून लेती हूँ। मैं ज़्यादा प्याज को नहीं भूनूँगी, इससे हमारा जो है प्याज जल जाएगा और करेला अच्छी तरह से पकेगा नहीं या खर भुजिया नहीं होगा। मैं भुजिया को अच्छी तरह से एक देर चला लेती हूँ। करेला की भुजिया खाने में हमें बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे करेला का भुजिया बहुत ही फ़ायदेमंद भी है। इसे ढककर थोड़ी देर में पका लेती हूँ। आप देख सकते हैं कि करेला करेला हल्का कलर चेंज हो गया और ये हल्कापन हो गया है। आप इसे अच्छे से मिला लें और करेला के ढककर पकाते रहें। आप इसे बीच बीच में चलाते रहें ताकि हमारा करेला के टेस्टी भुजिया जो है ये जले नहीं। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार दे सकते हैं। मैं इसमें नमक को डाल दी हूँ। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ। आधा चम्मच मैं हल्दी पाउडर को डाल दी हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा गोल मिर्च और जीरा को पाउडर को मैं डाल देती हूँ। ऐसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। भुजिया को आप अच्छे से चलाएं और ये ज़्यादा हाई फ्लेम पर ना पकाएँ। इसे हमारा भुजिया जो है जल जाएगा और ये पूरी तरह से खड़ भी नहीं होगा और पकेगा भी नहीं। इसे हल्का लो फ्लेम पर पकाएँ तो हमारा करेला का भुजिया टेस्टी बनकर तैयार होगा। आप देख सकते हैं कि हमारा करेला का भुजिया बनकर तैयार है। अब मैं प्लेट में परोस लेती हूँ। आप सभी से बातें करते करते हमारा करेला का टेस्टी भुजिया खाने के लिए तैयार है। आप इसे रोटी, पूरी, पराठा सभी चीज़ों के साथ आप इसे खा सकते हैं। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे नए वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।